नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है आज के इस खास प्रोग्राम में। दर्शकों, आज हम बात करेंगे किसी भी वर्ष के नवंबर मंथ में जन्मे जातक के गुण व स्वभाव के बारे में। अगर आपको किसी भी इंसान के स्वभाव और खासियत के बारे में जानना है तो आप उसके जन्म माह से जान सकते हैं। जिन लोगों का जन्म नवंबर महीने में होता है वह बहुत ही भाग्यशाली और धनवान होते हैं। साथ ही वह अपनी ज़िंदगी में हर बुलंदी को छूते हैं। दुनिया के कई ऐसे महान और प्रभावशाली लोग हैं जो नवंबर महीने में जन्मे हैं। नवंबर महीने में शाहरुख खान, विंस्टन चर्चिल, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, विराट कोहली, ऐश्वर्या राय, सानिया मिर्जा, नीता अंबानी, कमल हसन, यामी गौतम, जूही चावला, रानी लक्ष्मीबाई, तब्बू, सुष्मिता सेन, जीनत अमान, हरिवंश राय बच्चन, मुलायम सिंह यादव जैसे महान हस्तियों का जन्म हुआ है। चलिए जानते हैं इनकी खूबियों के बारे में। तो november me janme log बड़े डिफरेंट टाइप के होते हैं, बेहद ही खास होते हैं यह लोग। इनकी सोच दुनिया से बिल्कुल हट करके होती है। काम करने के तरीके की बात करें तो november me janme logo का काम करने का तरीका बिल्कुल ही अलग होता है। खास बात तो यह है इनके स्वभाव की कि नवंबर महीने में पैदा होने वाले लोग बहुत ईमानदार और वफादार और मासूम होते हैं। दोस्त हो, परिवार हो या फिर जीवन साथी, नवंबर में जन्म लेने वाले लोग कभी भी किसी को धोखा नहीं देते हैं। नवंबर महीने में पैदा होने वाले लोगों पर आप आंख बंद करके भरोसा भी कर सकते हैं। नवंबर में पैदा हुए लोगों का व्यक्तित्व इतना अच्छा होता है कि लोग इनकी तरफ आकर्षित हो ही जाते हैं। हर जगह जाकर के वह अपना आकर्षण का केंद्र बना लेते हैं। इनकी मौजूदगी लोगों को बहुत ही पसंद आती है। हालांकि इनसे दूसरे लोगों को ईर्ष्या कई बार हो जाती है। समय पर काम करना इन्हें बहुत पसंद होता है और यह जो काम करने की ठानते हैं उसे पूरा करते ही हैं। यह लोग अपना एफर्ट हंड्रेड प्रतिशत ज़रूर देते हैं। ये लोग बहुत मेहनती और बुद्धिमान भी होते हैं। इनका मानना होता है कि जहाँ चाह है वहाँ राह है। सभा के बीच में ये सुंदर वर्चस्व स्थापित करने वाले लोग होते हैं। इनके राज के बारे में कोई जाने ये इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आता है। इन लोगों को पर्सनल लाइफ में स्पेस चाहिए होता है। november me janme log बहुत सीक्रेट और प्राइवेट टाइप के होते हैं, लेकिन वह दूसरे लोगों के साथ हर परिस्थिति में खड़े रहते हैं। साथ ही ये लोग बहुत ही शांत स्वभाव के भी होते हैं। खास बात तो ये है कि ये लोग अपनी भावनाओं को नियंत्रित करना जानते हैं। अगर इन्हें कोई उकसाता नहीं है तब तक ये अपनी भावनाएं दिखाते भी नहीं हैं। दूसरे लोगों की इन्हें बिल्कुल परवाह भी नहीं होती है। इन लोगों को अपने तरीके से जीवन जीना बहुत पसंद होता है। साथ ही साहसी होते हैं, निडर भी होते हैं। इन्हें वो रास्ता पसंद आता है जहां पर आज तक कोई नहीं गया है। इनके इसी अंदाज को उनके दोस्त और परिवार बहुत पसंद करते हैं और इसकी तारीफ भी करते हैं। दूसरे लोग किसी भी काम को कैसे करते हैं उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होता है।
इसकी उनको कोई परवाह भी नहीं होती है। हर काम को करने का उनका एक अलग अपना अंदाज होता है। नवंबर में जन्मे लोग हर किसी की विचारधारा या राय का पूरा सम्मान करते हैं। यह लोग दूसरों के बारे में कोई भी धारणा खुद से नहीं बनाते हैं। हालांकि कोई इंसान इनके साथ गलत कर देता है, उसे यह बर्दाश्त भी नहीं कर पाते हैं। नवंबर में जन्मे लोग सही को सही अथवा गलत को गलत कहने में पीछे भी नहीं हटते हैं, चाहे इनका अपना नुकसान ही क्यों ना हो जाए। किसी के बारे में अपने से कोई राय नहीं बनाते हैं और उनके बारे में कोई गलत सोचे ये भी इन्हें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है। तो ये तो आपकी विशेषताएं हैं। अब बात करते हैं आपके कमियों के बारे में। तो इस माह में जन्मे जातकों की अभिव्यक्ति थोड़ी सी कमज़ोर होती है। ये लोग चाहते हैं कि सामने वाला इनकी बातों को बिना कहे ही समझ जाए, लेकिन यदि ऐसा नहीं हुआ तो इन्हें जल्दी ही क्रोध आ जाता है। कई बार स्वयं को सर्वश्रेष्ठ दिखाने के चलते झूठ का भी सहारा ले लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने इनके साथ कुछ गलत किया तो इनके मन में सदैव बदले की भावना रही आती है और समय का इंतजार करते रहते हैं। अक्सर देखा जाता है कि लोगों के साथ इनका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा नहीं होता है, जिसकी वजह से लोग अक्सर इन्हें गलत समझ जाते हैं। आपके लिए सलाह दी जाती है कि अपनी कम्युनिकेशन स्किल को सुधारें। करियर की यदि हम बात करते हैं तो करियर को लेकर के इनके अंदर एक अलग तरह का जुनून होता है और अपने हर काम को बड़ी बारीकी से करते हैं। इन लोगों को अक्सर लेखन, टेक्नोलॉजी इन लोगों को अक्सर लेखन, टेक्नोलॉजी, पुलिस पत्र इन लोगों को अक्सर लेखक, टेक्नोलॉजी, पुलिस, पत्रकार, कलाकार, सर्जन या गुप्तचर विभाग में सफलताएं मिलती हैं। इन जातकों का संबंध अक्सर न्यायालय, पुलिस, होटल, अस्पताल आदि से भी होता है। आपके भाग्यांक की यदि बात करें तो भाग्यांक आपका एक, तीन और सात है। शुभ दिन आपके लिए सोमवार, मंगलवार और गुरुवार है। शुभ रंग आपका गुलाबी, चॉकलेटी या सफेद कलर है। विवाह वर्ष की यदि बात करें तो चौबीसवां वर्ष, छब्बीसवां वर्ष, अट्ठाईसवां वर्ष और इकतीसवां वर्ष आपके लिए विवाह योग कारक रहता है। भाग्योदय वर्ष आपका चौबीसवां वर्ष, सत्ताईसवां वर्ष, उनतीसवां वर्ष, इकतीसवां वर्ष और सैंतीसवां वर्ष आपका होता है। तो दर्शकों, बताए गए वर्ष में और इन क्षेत्रों में यदि आप प्रयास करते हैं तो आप सक्सेस अचीव कर सकते हैं। आशा करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।